नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको एक खूबसूरत सा sweater का डिज़ाइन बनाने के लिए बताऊंगी। तो दोस्तों, आपने अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए और पास दी गई घंटी को दबा दीजिए। इससे आपको मेरे सारे नए वीडियोज के नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आप अपने सिलाई पर अपने sweater के अनुसार फंदा डाल लीजिए। फंदा आप 10 के मल्टीप्लस पे डालिए और 4 फंदा एक्स्ट्रा डाल दीजिए। फंदा डालने के बाद आप border बना लीजिए और border बनाने के बाद आप ये डिज़ाइन शुरू कीजिए। तो इस डिज़ाइन को देखिए, हम सीधा के तरफ से बनाएंगे। पहला सिलाई सीधा के तरफ से, पहला फंदा को सीधा से ऐसे उतार लेंगे, धागा को आगे करेंगे और दो फंदा उल्टा बनाएंगे, एक दो, दो फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे और तीन फंदा सीधा, तीन फंदा सीधा, फिर धागा आगे, दो फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, दो फंदा सॉरी तीन फंदा सीधा। देखिए यहाँ दो फंदा उल्टा, तीन फंदा सीधा, फिर दो फंदा उल्टा और तीन फंदा सीधा, दो दो चार, दो छः, दो आठ, दो दस, दस फंदा का डिजाइन है। बस इसी दस फंदा को हमें पूरे सिलाई पे रिपीट करना है। पहले दो फंदा उल्टा, फिर तीन फंदा सीधा, फिर दो फंदा उल्टा और तीन फंदा सीधा। फिर देखिए यहाँ हम एक पैटर्न बना लिए हैं। अब देखिए दूसरा पैटर्न, फिर से हम यहाँ पर दो फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर धागा पीछे और तीन फंदा सीधा, दो तीन, तीन फंदा सीधा, फिर धागा आगे, दो फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, तीन फंदा सीधा। तो देखिए यहाँ पर हमारा दस फंदा हो गया और ये हमारा दूसरा पैटर्न, दूसरा डिजाइन भी पूरा हो गया। अब लास्ट में देखिए धागा आगे करेंगे और दो फंदा को एक्स्ट्रा फंदा जो है दो फंदा उल्टा बना लेंगे, फिर धागा पीछे और लास्ट के फंदा को सीधा से बना लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हम पूरी सिलाई बना लिए हैं और अब हम बनाएंगे उल्टा के तरफ से। उल्टा के तरफ से देखिए पहला फंदा को उल्टा से उतार लेंगे और जो फंदा जैसा है उसको उसी तरह से बनाएंगे। जो फंदा उल्टा है उसको उल्टा, जो सीधा है उसको सीधा। तो यहाँ देखिए दो फंदा उल्टा है, इसको उल्टा सॉरी सीधा है, इसको सीधा बना लिए, धागा आगे, तीन फंदा उल्टा है तो इसको हम उल्टा बना लेंगे। फिर देखिए दो, दो फंदा सीधा है, इसको सीधा बना लेंगे। तो इस तरह से पूरी सिलाई बनाएंगे।
तो हम पूरी सिलाई इस तरह बना लेते हैं। अब देखिए तीसरा सिलाई सीधा की तरफ से, पहला फंदा को सीधा से उतार लेंगे, धागा आगे करेंगे और दो फंदा उल्टा बनाएंगे, एक दो, दो फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे। और यहाँ पर देखिए तीन फंदा को एक दो तीन, इस तीन फंदा को इस तरह से थोड़ा सा ढीला कर लेंगे और इस तीन फंदा को सीधा के तरफ से ऐसे सीधा के तरफ से डालेंगे और तीन फंदा का एक फंदा कर लेंगे इस तरह देखिए। फिर यहाँ एक जाली बनाएंगे और जाली बना के इसको आगे की ओर ले आएंगे। तो यहाँ देखिए उल्टा का फंदा है तो ये दो फंदा को उल्टा बना लेंगे। फिर देखिए यहाँ एक जाली बना के पीछे की ओर ले जाएंगे और इस तीन फंदा को ऐसे एक दो तीन, तीन फंदा को सीधा कर लेंगे और इस तरह से बीच से डाल करके एक फंदा कर लेंगे, तीन फंदा का एक फंदा कर लेंगे। देखिए इस तरह यहाँ पर तीन फंदा का एक फंदा करेंगे और देखिए यहाँ दो फंदा उल्टा, फिर तीन फंदा का एक फंदा, एक जाली बनाएंगे, फिर दो फंदा उल्टा, फिर यहाँ एक जाली बनाएंगे और तीन फंदा का एक फंदा करेंगे। यहाँ पर हमारा दो फंदा घट जाएगा। धागा आगे, अब हम दूसरा फूल बनाएंगे। तो देखिए दो फंदा उल्टा, धागा पीछे और इस तीन फंदा को एक फंदा करेंगे सीधा के तरफ से। तो इसको हम थोड़ा सा ऐसे बीच से ऐसे देखिए ढीला कर लेंगे, तब फिर इसको हम बीच से ऐसे सलाई पे डालेंगे। देखिए सलाई को डाल के इस तरह से एक फंदा बना लेंगे, तीन फंदा का एक फंदा। और उसके बाद देखिए धागा को इस तरह से करके आगे की ओर ले आएंगे। फिर यहाँ एक जाली बना करके दो फंदा उल्टा बनाएंगे। फिर देखिए यहाँ एक जाली बनाएंगे, ऐसे पीछे की ओर ले जाएंगे और इस फंदा को इस तरह से उतार लेंगे और इस तरह से इसको सीधा के तरफ से फिर से इस तरह सलाई को डाल के तीन फंदा का एक फंदा बना लेंगे। इस तरह धागा आगे, ये दो फंदा को उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे और ये फंदा लास्ट के फंदा को सीधा से बना लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हम पूरी सिलाई सीधा के तरफ से बना लिए हैं। अब हम बनाएंगे चौथी सिलाई उल्टा की तरफ से। चौथी सिलाई देखिए उल्टा के तरफ से पहला फंदा उल्टा से उतार लेंगे, धागा को पीछे करेंगे और यहाँ जो दो फंदा सीधा है इसको सीधा बना लेंगे।
धागा को आगे करेंगे और एक फंदा ये उल्टा बना लेंगे। फिर इस फंदा को, जो उल्टा का फंदा है, इसको हम उल्टा से यहाँ पर पहले एक जाली बनाएंगे, जाली बना के आगे ले आएंगे और फिर इस उल्टा फंदा को उल्टा बना लेंगे। फिर देखिए धागा पीछे, दो फंदा सीधा, फिर देखिए धागा आगे, एक फंदा उल्टा बना लेंगे ये जाली वाला फंदा को। फिर यहाँ एक जाली बनाएंगे और जाली बना के धागा को आगे लाएंगे और एक फंदा उल्टा बना लेंगे। फिर धागा पीछे और दो फंदा सीधा, फिर धागा आगे और अब देखिए एक फंदा ये उल्टा बना लेंगे। फिर यहाँ एक जाली बनाएंगे, उसके बाद ये जाली वाला फंदा को बनाएंगे। फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदा को सीधा बना लेंगे। फिर देखिए धागा को इस तरह से जाली बनाते हुए एक फंदा उल्टा बनाएंगे। सॉरी, पहले यहाँ पर जाली नहीं बनाएंगे, यहाँ पर पहले एक फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर यहाँ पर एक जाली बनाएंगे और इसको उल्टा से बुन लेंगे। धागा पीछे करेंगे, दो फंदा सीधा बनाएंगे, धागा आगे, लास्ट के फंदा को उल्टा से बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पर हम पूरी सिलाई बना लिए। अब हम बनाएंगे सीधा के तरफ से। तो देखिए यहाँ पर हमारा पूरा डिजाइन बन गया है और अब इसी चार सिलाई को फिर हम यहाँ पर रिपीट करेंगे। यहाँ पर फिर उसी तरह जैसे हम यहाँ पर बनाए उसी तरह इस चार सिलाई को रिपीट करते जाना है। तो पूरे sweater में आपको इसी चार सिलाई को रिपीट करते जाना है। तो हम थोड़ा सा आपको रिपीट करके दिखाते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम थोड़ा सा रिपीट कर लिए हैं और हमारा ये खूबसूरत sweater का डिज़ाइन पूरे sweater में दिखेगा। तो दोस्तों आपको मेरा ये sweater का डिज़ाइन कैसा लगा कमेंट करके बताएं। अगर आपको मेरा ये sweater का डिज़ाइन पसंद आया हो तो लाइक करें और ढेर सारा शेयर करें। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।